मोदी सरनेम मामले में कांग्रेस नेता राहुल गांधी को राहत नहीं मिली, इसी बात से नाराज कांग्रेस के नेता कार्यकर्ता आज पूरे देश भर में मौन सत्याग्रह कर रहे हैं। महाराष्ट्र में भी महाराष्ट्र मंत्रालय के ठीक पास राष्ट्रपिता महात्मा गांधी के पुतले के पास से यह मौन सत्याग्रह की शुरुआत हुई है। तमाम जो कांग्रेस के नेता कार्यकर्ता हैं वो सबसे पहले आकर महात्मा गांधी के पुतले पर आकर वंदन कर रहे हैं, चरण स्पर्श कर रहे हैं और यहां से जाकर मौन सत्याग्रह का हिस्सा बन रहे हैं। महाराष्ट्र कांग्रेस कमेटी और साथ ही साथ मुंबई कांग्रेस की तरफ से मौन सत्याग्रह का आयोजन मंत्रालय के ठीक पास किया गया है। आज पूरे देश भर में देश के अलग-अलग राज्यों में कांग्रेस के नेता और कार्यकर्ता मौन सत्याग्रह कर रहे हैं। यह मौन सत्याग्रह उन राज्यों में नहीं हो रहा है जहां पर बाढ़ की स्थिति बनी है या फिर लगातार बारिश हो रही है। यह तस्वीर आप मंत्रालय के ठीक पास देख रहे हैं, जहां पर मंत्रालय महाराष्ट्र प्रदेश कांग्रेस कमेटी और मुंबई कांग्रेस के नेता और तमाम कार्यकर्ता, जिसमें पार्टी के पदाधिकारी हैं, पूर्व मंत्री हैं, तमाम लोग मौन सत्याग्रह का हिस्सा बने हुए हैं। नाराजगी है जिस प्रकार से राहुल गांधी पर जो आरोप लग रहा है कि राहुल गांधी को केंद्र सरकार लगातार निशाना बना रही है और इसी बात से नाराज कांग्रेस के तमाम नेता कार्यकर्ता अपना आक्रोश, अपनी नाराजगी जताने के लिए मौन सत्याग्रह कर रहे हैं। इस मंच पर आप देख सकते हैं तमाम पूर्व मंत्री भी आपको नजर आएंगे। आप देख सकते हैं नाना पटोले, उनके ठीक पास में बाला साहेब थोरात बैठे हुए हैं, उनके ठीक पास असलम शेख बैठे हुए हैं और मुंबई कांग्रेस के अध्यक्षा वर्षा ताई गायकवाड़ भी बैठी बैठी हुई हैं। साथ ही साथ पूर्व ऊर्जा मंत्री नितिन राउत बैठे हुए हैं और तमाम लोग, भाई जगताप को आप देख सकते हैं और पार्टी के तमाम पदाधिकारी, नेता, पूर्व मंत्री अपनी नाराजगी और गुस्सा जाहिर करने के लिए मौन सत्याग्रह कर रहे हैं। और ये तस्वीर न केवल महाराष्ट्र में है बल्कि देश के तमाम राज्यों में देखने को मिल रही है। सिर्फ उन राज्यों में जहां पर बाढ़ की स्थिति है या लगातार बारिश हो रही है वहां पर ये जो मौन सत्याग्रह है उसका आयोजन 16 जुलाई को किया गया है। लेकिन अपनी नाराजगी जताने के लिए अपने मुख पर काले रंग का मास्क पहनकर तमाम जो कांग्रेस के नेता हैं वो मंच पर बैठे हुए हैं। कोई आ, कुछ नहीं कह रहा है, ना ही कोई अपनी प्रतिक्रिया जाहिर कर रहा है, ना ही कोई अपनी राजनीतिक प्रतिक्रिया जाहिर कर रहा है। आप तमाम कार्यकर्ताओं को भी देख सकते हैं और ये तस्वीर महाराष्ट्र में मंत्रालय के ठीक पास है, जब अपनी नाराजगी जताने के लिए तमाम नेता एकत्रित हुए हैं। कुछ प्रतिक्रिया देते हुए कांग्रेस नेताओं ने कहा कि जिस प्रकार से मोदी सरकार लगातार राहुल गांधी पर निशाना साध रही है, अपना अपनी नाराजगी जो है वो जताने के लिए वो एकजुट हुए हैं। साथ ही साथ राहुल गांधी को अपना समर्थन देने के लिए तमाम जो कांग्रेस के नेता कार्यकर्ता हैं वो देश भर में इकट्ठा हुए हैं और यही तस्वीर देश के अलग अलग राज्यों में देखने को मिल रही है, जहां पर तमाम जो कांग्रेस के नेता हैं वो अपना गुस्सा, अपनी नाराजगी इस मौन सत्याग्रह के जरिए जाहिर करते नजर आ रहे हैं। देश भर में आज कांग्रेस मौन सत्याग्रह में हिस्सा ले रही है। कांग्रेस के नेता कार्यकर्ता द्वारा कार्यकर्ताओं द्वारा मौन सत्याग्रह का आयोजन किया गया। हमारे साथ नसीम खान है, पूर्व मंत्री और वर्किंग प्रेसिडेंट महाराष्ट्र कांग्रेस। पूरे देश भर में आज कांग्रेस के नेता कार्यकर्ता अपना आक्रोश, अपनी नाराजगी जाहिर करने के लिए मौन सत्याग्रह कर रहे हैं। क्या मैसेज, क्या संदेश महाराष्ट्र की धरती से आप दे रहे हैं?
देखिए, जिस तरह से देश में तानाशाही चल रही है, लोकतंत्र पूरी तरह से तार तार हो रहा है।
देश के गरीब, नौजवान, दलित, पिछड़े, आदिवासियों की बात कोई सुनने वाला नहीं है। अगर उनकी आवाज राहुल गांधी पूरे देश में उठा रहे हैं तो उनको कानून का दुरुपयोग करके तरह तरह से परेशान किया जा रहा है, झूठे मुकदमे में फंसाया जाता है, सदस्यता उनकी रद्द की जाती है, घर से बेघर किया जाता है। तो कांग्रेस पार्टी राष्ट्रपिता महात्मा गांधी के विचारों को लेकर चलने वाली पार्टी रही है और हम लोगों ने आज यहाँ पर मौन सत्याग्रह करने का निर्णय पूरे देश में कांग्रेस पार्टी ने लिया और सारे लोग हम लोग सत्याग्रह कर रहे हैं।
इससे पार्टी और मजबूती की तरफ बढ़ेगी, क्या मैसेज दे रहे हैं कार्यकर्ताओं को?
सवाल पार्टी की मजबूती का नहीं है, सवाल इस देश को बचाने का है, देश के लोकतंत्र को बचाने का है। देश में जो जिस तरह से देश की लोकतंत्र की धज्जियां उड़ाई जा रही हैं उसको बचाने का है, संविधान बचाने की लड़ाई है, वो लड़ाई कांग्रेस पार्टी लड़ रही है।
आप लोग एक तरफ मौन सत्याग्रह कर रहे हैं, वहीं दूसरी तरफ महाराष्ट्र में इसी मंत्रालय के ठीक पास आप सत्याग्रह कर रहे हैं और यही मंत्रालय में अब तक पोर्टफोलियो का बंटवारा नहीं हुआ। बहुत सारे विधायक उम्मीद लेकर बैठे हैं कि उन्हें मंत्री पद मिलेगा और अब तक स्थिति साफ नहीं।
देखिए, ये जहां तक भारतीय जनता पार्टी का सवाल है, भारतीय जनता पार्टी पूरे देश में पिछले नौ साल का उनका कार्यकाल जो रहा है, जो इतिहास रहा है, वो काले अक्षरों से लिखने वाला इतिहास रहा है। लोकतांत्रिक तरीके से बनाई गई सरकार को किस तरह से विधायकों की खरीद फरोख्त करके सरकार गिराना, अलग अलग रीजनल पार्टियों को तोड़ना, डराकर, धमकाकर, लालच देकर उनको तोड़ना। और महाराष्ट्र की तो हालत बहुत ही परिस्थिति खराब है। आपने देखा कि जिस तरह से शिवसेना को तोड़ा गया है, राष्ट्रवादी कांग्रेस पार्टी को तोड़ा गया है और आज सभी पार्टियों में असंतोष है। भारतीय जनता पार्टी के अंदर भी बहुत बड़ा असंतोष है, शिंदे गुट के साथ गए हुए जो लोग हैं उनमें भी बहुत बड़ा असंतोष है। तो कुल मिलाकर देश और देश के लोग और दूसरे दल के लोग इंतजार कर रहे हैं कि चुनाव कब आएगा।
पुणे में तिलक पुरस्कार दिए जाते हैं, इस बार प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी को तिलक पुरस्कार दिया जा रहा है और उस मंच पर शरद पवार भी मौजूद होंगे। कांग्रेस किस तरह से देखती है इसे?
नहीं, ये ठीक है, ये उस संस्था का कार्यक्रम है, संस्था का अपना मामला है। शरद पवार जी बड़े नेता हैं और उनके हाथों अगर किसी को पुरस्कार दिया जा रहा है तो ये उनका मानना है, उस पर मैं कोई टिप्पणी नहीं करूंगा।
बहुत बहुत शुक्रिया हमसे बात करने के लिए। आ, नसीम खान, जिनका कहना है कि पूरे देश भर में नाराजगी है, आक्रोश है और यही नाराजगी व्यक्त करने के लिए कांग्रेस के नेता और कार्यकर्ता मौन सत्याग्रह कर अपनी नाराजगी जाहिर कर रहे हैं। कैमरामैन धर्मेंद्र पांडे के साथ मृत्युंजय सिंह, ABP न्यूज, मुंबई।